लिटरली अगर ऐसा ही चलता रहा तो फिर दिमाग खराब हो जाएगा, क्योंकि कभी कभी ऐसा हफ़्ता आ जाता है कि जब कंटेंट का अकाल पड़ जाता है और वीडियो बनाने के लिए टॉपिक सोचना पड़ता है। एक एक दो दो हफ्तों तक टीजर, मूवी या फिर कुछ भी आता ही नहीं है, और कभी कभी इतनी सारी चीजें एक साथ में आ जाती है कि उन सब पे वीडियो बनाना मुश्किल हो जाता है। तो जिनको नहीं पता, अभी जो पिछला हफ्ता गया है उसमें मंडे से लेके इस संडे तक इतनी सारी चीजें आई कि उन सब पे वीडियो बनाना मेरे लिए तो ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल था, क्योंकि अगर आपको पता हो तो मुझे जॉब भी जाना रहता है और इन्हीं सब चीजों की वजह से पिछले हफ्ते अपना the fleet news का एपिसोड भी नहीं आया, लेकिन इस हफ्ते आपको एक दो दिन में देखने को मिल जाएगा। खैर चलो मैं आपको गिना देता हूँ कि पिछले हफ्ते अपने को क्या क्या देखने को मिला। तो पिछले हफ्ते सबसे पहले मंडे को mission raniganj का ट्रेलर आया, जिसके साथ में मुझे जुजुत्सु काइसन में गोजो के लिए भी बात करनी थी, लेकिन वो हो नहीं पाया। उसके अगले दिन 26 तारीख को ट्यूसडे को आलिया भट्ट की नई मूवी आ रही है जिगरा, जिसका अनाउंसमेंट मोशन पोस्टर आया, जिसको ऑलमोस्ट सब लोग ने इग्नोर कर दिया, लेकिन तुम्हारे भाई ने उस पर वीडियो बनाई है। अब अगले दिन 27 तारीख वेंसडे को tiger 3 का टीजर, I mean tiger ka message आया, जिसके बाद 28 सितंबर थर्सडे को रणबीर कपूर की animal का टीजर आया, जिसके साथ फुकरे 3 मूवी, जिसे ऑनेस्टली मैंने अब तक नहीं देखा है, लेकिन हाँ इतना पता है कि जो लोग मूवी में लॉजिक ढूंढते हैं उन लोग के लिए तो ये वाली मूवी बिल्कुल नहीं थी, इसे सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए बनाया बिना ज्यादा दिमाग लगाए। और फुकरे 3 के साथ में the vaccine war भी आया और इतना कम नहीं था तो उसी दिन चंद्रमुखी 2 भी आ गई। इतना ही नहीं, अगले दिन 29 तारीख फ्राइडे को ganpath का टीजर आ गया, जो कि पहले 27 तारीख को आने वाला था tiger 3 के साथ में, लेकिन वो पोस्टपोन होकर 29 तारीख को आया। जिसके बाद अगले दिन सैटरडे को ये मालूम पड़ गया कि केजीएफ 3 की शूटिंग जो है वो अगले साल से स्टार्ट होने वाली है। और इन्हीं सब के बीच में अपने को ये भी कंफर्म हो गया कि सालार और डंकी का क्लैश होना कंफर्म है। सालार के मेकर्स ने जवान को छोड़ा तो फिर उन्होंने जाके डंकी को पकड़ा। अब इन सब के बाद में कल यानी कि संडे को ghost का ट्रेलर आया, जिसमें शिवा राजकुमार, अनुपम खेर और इसके कास्ट में अपने को विजय सेतुपति भी देखने को मिल रहे हैं। तो इन टीजर्स में से कुछ टीजर के ऊपर तो मैंने एकदम डिटेल में बात की है, तो फिर आप चाहो तो मेरी उन वीडियोस को देख सकते हो। लेकिन कुछ टीजर्स ऐसे भी थे जो कि रह गए, जैसे कि mission raniganj, जिसमें अक्षय कुमार और परिणीति चोपड़ा है, और जिनको नहीं पता ये मूवी एक ट्रू इवेंट्स पे बेस्ड है, जहाँ पे एक माइन में फंसे हुए माइनर्स की स्टोरी बताई गई है कि कैसे वो यहाँ पे सर्वाइव कर गए। बेसिकली एक सर्वाइवल मूवी है जहाँ पे अक्षय कुमार जसवंत सिंह गिल का रोल प्ले कर रहे हैं। और ये तो आप जानते ही होंगे कि अक्षय कुमार ऐसी मिशन वाली मूवी करते ही रहते हैं, या फिर ऐसी मूवीज जो कि ट्रू इवेंट्स पे बेस्ड हो। बाकी इसके वीएफएक्स मुझे बिल्कुल भी सही नहीं लगे, क्योंकि साफ साफ मालूम पड़ रहा है कि ये सब नकली है। बस लास्ट में ऐसा ना दिखा दे कि लास्ट में हीरो अंदर माइन के चले जाता है और सबको बचा के ले आता है। बाकी ये वाला ट्रेलर मेरे लिए ठीक ठाक था। तो जहां तक मुझे पता है कि पिछले हफ्ते 5 टीजर या फिर ट्रेलर आए थे। अगर हम इंडियन सिनेमा की बात करें तो फिर जिन पांचों में से शायद से mission raniganj को पांचवें नंबर पे रखना ठीक होगा। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं tiger ka message की, यानी कि tiger 3 के टीजर की। वैसे तो मैंने इसके ऊपर एक डिटेल में वीडियो बनाई है, तो फिर आप वो वाली वीडियो इस वीडियो के बाद में देख सकते हो। लेकिन फिर भी अगर मैं बोलूं तो फिर इसका टीजर जेन्युइनली काफी अच्छा था। Not only because of salman khan, इसके वीएफएक्स और इसकी सिनेमेटोग्राफी भी एक हद तक काफी अच्छे थे। साथ ही अपने को ये भी पता चल गया कि अपने टाइगर जो है वो रंगे हाथों पकड़े गए हैं और अब वो अपने देश के लिए गद्दार है। तो क्योंकि यहाँ पे अपने सल्लू भाई एक्शन में है, बस इसीलिए मैं इस टीजर को पहले नंबर पे तो नहीं रख दूंगा, क्योंकि इससे बेटर मुझे कोई दूसरा टीजर लगा है, तो इसीलिए मैं इसको सेकंड नंबर पे रखूंगा। इसके बाद अगर हम बात करें तो फिर वो है ghost मूवी का ट्रेलर। वैसे शायद ही आपने इस मूवी का नाम मुझसे पहले सुना होगा, क्योंकि शायद ही आपने इसके बारे में किसी को बात करते हुए सुना होगा। और जैसा कि मैंने पहले बताया कि इसमें शिवा राजकुमार और अनुपम खेर तो कंफर्म है, लेकिन विजय सेतुपति का पता नहीं। जहाँ पे इस मूवी में शिवा राजकुमार एक गैंगस्टर होने वाले हैं, जस्ट लाइक रॉकी भाई, और एक एंटी हीरो के टाइप में। और अगर आप देखोगे तो फिर इसमें आपको ज्यादातर शॉट्स जो है वो आपको अंधेरे में ही देखने को मिलेंगे, या फिर इसका कलर टोन ही वैसा है, डीसी से इंस्पायर्ड। वैसे आपको रॉकी भाई की तरह इसमें भी ऐसा सिगरेट जलाने वाला सीन देखने को मिल जाएगा। बाकी मैं दो मूवीज में कंफ्यूज हूँ कि मैं किसको पहले रखूं और किसको बाद में, लेकिन शायद इसके टीजर को फोर्थ नंबर पे रखना ठीक होगा। खैर अब हम बात कर रहे हैं ganpath movie के टीजर के बारे में, जो कि इंडिया की फर्स्ट डिस्टोपियन मूवी होने वाली है। और जहां तक मुझे लगता है कि यही डिस्टोपियन वाली चीज ही टाइगर श्रॉफ की इस मूवी में थोड़ी सी अलग है। इसके अलावा मूवी में अमिताभ बच्चन भी है और कृति सेनन भी है, जिनकी आदि पुरुष जैसी मूवी के बाद में ये उनकी पहली मूवी होने वाली है। बाकी इसके टीजर के ऊपर मैंने एक अच्छी खासी डिटेल्ड वीडियो बनाई है, जिसको देखने के बाद कुछ लोग ऑफेंड तक हो गए थे कि भाई तूने ऐसा कैसे बोल दिया, ऐसा कैसे बोल दिया। भाई तुम लोग मेरी पहले की वीडियोस देखो तो फिर आपको पता चलेगा कि मैं खाली बॉलीवुड के बारे में या फिर साउथ के बारे में ही अच्छा या फिर बुरा नहीं बोलता हूँ। जो चीज वाकई में अच्छी है मैं उसको अच्छा बोलूंगा और जिसमें कमी है तो फिर मैं उस पर भी पॉइंट आउट जरूर करूंगा। मैं बस किसी सेटिस्फेक्शन के लिए किसी चीज को अच्छा या फिर बुरा नहीं बोल दूंगा। बाकी इसके टीजर के स्टार्ट होने पे तो मुझे लगा था कि हाँ इसमें कुछ तो अलग होगा, लेकिन आगे चल के मुझे पता चल गया कि ये मूवी कैसी होने वाली है। वैसे मैं आपको ये बता दूं कि इसके पहले मैंने जिस मूवी की बात की थी ghost मूवी की, वो भी ganpath movie के साथ ही रिलीज होने वाली है ट्वेंटी अक्टूबर को। खैर अगर इस मूवी के साथ में डिस्टोपियन जैसा कुछ अगर नहीं होता और क्योंकि बॉलीवुड पहली बार ऐसा कुछ ट्राई कर रहा है तो फिर बस इसीलिए मैं थोड़ी सी इसको लिबर्टी देके इसे थर्ड नंबर पे रख रहा हूँ, वरना मैं तो इसे फिफ्थ नंबर पे रखता। बट इन सारी चीजों में मुझे जो चीज सबसे ज्यादा अच्छी लगी वो है रणबीर कपूर की animal movie का टीजर। मतलब इसके डायरेक्टर ने तो पहले ही बोल दिया था कि मैंने ये वाली मूवी बच्चे लोग के लिए तो बनाई ही नहीं है, तुम मेरी मूवी को क्या आर रेटेड करोगे, मैं ये खुद ही आर रेटेड बना रहा हूँ, बस इसमें से कोई भी सीन डिलीट नहीं होना चाहिए। बाकी ये वाला टीजर देख के मुझे ऐसा भी लगा कि ये लोग इसके अलावा कुछ ना कुछ और छुपा रहे हैं और इस सीन में तो ऐसा लग रहा है कि ये वाला बंदा फोर्थ वॉल ही ब्रेक कर देगा। इसके अलावा मूवी में अपने को एक बाप और बेटे की कहानी दिखाई जाएगी, जहाँ पे Anil Kapoor as a father होने वाले हैं और रणबीर कपूर एज अ सन, वहीं पे बॉबी देओल विलन होने वाले हैं। और इस सीन में तो यहाँ पे सब लोग के मुंह पे स्माइल है हल्की सी और फोटो खिंचवा रहे हैं, वहीं पे रणबीर कपूर अपनी फैमिली से अलग ही खड़े हैं। बाकी अगर आप ये वाले सीन को देखते हो तो फिर आपको इसमें इतना कुछ नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप ध्यान दोगे तो फिर ये थोड़ा डार्क हो जाता है।
गीतांजलि, तुम मुझे कुछ भी पूछ सकती है, एनीथिंग डर्टी। देखता हूँ लड़की झुकती है तो चेकआउट करता हूँ।
पता नहीं शायद ही कोई अपनी वाइफ को ऐसे बोल सकता है खुल्लम खुल्ला, या फिर हिम्मत भी करेगा। बस इस सीन में मेरे को थोड़ा सा ओवर लगा था, खास करके ये वाले बंदे का, मतलब कि इतनी आवाज आ रही है तो फिर कान बंद करके ही रखना, बाकी लोगों को क्यों देखना है। बाकी टीजर वाज सुपर गुड। तो ओवरऑल देखूं तो फिर मेरे लिए ये वाला टीजर पहले नंबर पे है। सो ओवरऑल अगर मैं बोलूं तो फिर पांचवें नंबर पे mission raniganj, चौथे नंबर पे ghost, तीसरे नंबर पे ganpath और सेकंड नंबर पे है tiger 3।
और फ़र्स्ट नंबर पे है animal का टीजर। खैर ये मेरा पर्सनल ओपिनियन था, आप अपना नीचे कमेंट में बता सकते हो। बाकी इसके अलावा आप मेरी ये वाली वीडियो देख सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और इसके अलावा मिलूँगा मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।